आप BSNL के सेल्फ केयर ऐप में लॉगिन होने जाते होंगे तो उसमें आपको प्रॉब्लम आ रही होगी, वहाँ पे OTP आपको रिसीव नहीं हो रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे मैं BSNL app पे यहाँ क्लिक करता हूँ तो इसमें मैं जैसे नंबर डाल के लॉगिन होना चाहता हूँ तो OTP नहीं आती है, ठीक है। टाइम पूरा हो जाता है तब भी OTP हमें रिसीव नहीं हो रही है, ठीक है। तो आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो आज मैं आपको बताऊँगा इसे आपको कैसे ठीक करना है। सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देता हूँ, BSNL की सिम पर जब तक आप रिचार्ज नहीं करवाएंगे तब तक BSNL के सेल्फ केयर ऐप में आप लॉगिन नहीं हो पाएंगे। इनका सीधा सा अलग सिस्टम चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पे आपको डालना है bsnl selfcare। ये एप्लीकेशन यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेनी है और इसमें आपको सबसे पहले अपडेट हो जाना है। अपडेट के लिए बोल रहा है तो अपडेट हो जाना है, ठीक है। और यहाँ पे इस पर आप क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको ये काम करना है, ठीक है, यानी कि रिचार्ज करना है। रिचार्ज करेंगे तभी आप इसमें लॉगिन हो पाएंगे। उसके बाद आपको OTP आने में प्रॉब्लम हो रही है, रिचार्ज भी है तब भी, तो आपको फिर क्या करना है, अपने सेल्फ केयर एप्लीकेशन को यहाँ से दबा के रखना है और यहाँ आई बटन सा नजर आएगा, इस पर क्लिक करना है और इसे सबसे पहले फोर्स स्टॉप कर दीजिए। स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर कैच और क्लियर डाटा कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से ये आप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे परमिशंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखना है परमिशंस, जैसे ये परमिशंस होती हैं सभी आपको यहाँ से अलाउ कर देनी है, ठीक है। वैसे ऑटोमेटिक ये ले लेता है, ठीक। अलाउ करेंगे, उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ जाइए। अब आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अलाउ करेंगे, उसका ये ओपन होगा। ओपन होने के बाद आप थोड़ा वेट करेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है, यस करना है। अब यहाँ पे आपको अपना नंबर डालना है। नंबर डालने के बाद इस एरो पे आप क्लिक करेंगे, राइट, ये रेड कलर का, और उसके बाद इसी नंबर पे एक OTP जाएगा। ये देख सकते हैं फाइनली OTP हमें रिसीव हो चुका है, ठीक है। तेईस इक्कीस सतासी, तेईस इक्कीस सतासी मैंने यहाँ डाल दिया है OTP। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से आ गया है। यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट देखने के लिए मिल रहा है, तो यहाँ स्किप कर दूंगा मैं। जैसे ही मैं स्किप करूँगा तो ये खुद ब खुद हमारी सारी चीज़ें डिटेक्ट कर लेगा और ये इस तरीके से हमें फुल टूर कराएगा, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि आप फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसे नहीं लगा सकते, ठीक है। लगाना चाहते हो लगा सकते हैं। और यहाँ पे आपको इस तरीके से आपकी सारी डिटेल्स दिख जाएगी, आपका नंबर यहाँ पे, ठीक है, सारी चीज़ें दिख जाएंगी। और यहाँ पे बॉय आपका जो प्लान है वो कब तक एक्सपायर हो जाएगा, व्यू पैक पे क्लिक करके यहाँ सारी चीज़ें यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपका कितना बैलेंस वगैरह है सब कुछ यहाँ शो हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं। रिचार्ज करना चाहते हैं, रिचार्ज वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आप रिचार्ज भी कर सकते हैं, ठीक। तो वीडियो आपको ये कैसी लगी हमें अपने कमेंट में ज़रूर बताइए। जय हिंद।